Singular value decomposition हमने बड़ी डिटेल में पहले पढ़ा, अब इसकी कोडिंग एग्जाम्पल हम आपके सामने लेके आते हैं। ये डायरेक्टली मैं आपको अपने जो है नोटबुक पे ले गया हूँ। ये नोटबुक कहाँ पे पड़ी हुई है, जो हमारी गिटहब है उसी के अंदर फाइव नंबर मैंने फोल्डर बनाया और इसी के अंदर मैथमेटिक्स की बाकी चीज़ें हम लेके आएंगे, ठीक है। सो यहाँ पे हमने pandas, NumPy, seaborn, truncated S V D, one hot encoder, standard scaler and some other libraries हमने इंपोर्ट की हैं। You don't need to worry about that thing, ठीक है। यहाँ पे हमने डेटा सेट को लोड किया which is Titanic का डेटा सेट। इसको लोड करने के बाद हमने उसके कॉलम्स देख लिए, ठीक है। कॉलम्स देखने के बाद हमने फीचर्स देख लिए कि जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। फीचर्स होते हैं the the things which we want to depend on for the prediction, ठीक है। यानी कि नॉन वैल्यूज़ हमारे पास कौन सी हैं। ये हमारे पास नॉन वैल्यूज़ हैं कॉलम्स की, ये जो हमारे पास कॉलम है ऊपर, ठीक है। और कॉलम कैसे दिखते हैं, अगर मैं यहाँ पे Titanic dot D F dot head ये लगाता हूँ तो ये हमारे पास कॉलम्स हैं। इसमें से कुछ हमने सेलेक्ट कर लिए हैं फॉर SVD, जिसमें सर्वाइव्ड का कॉलम है, फेयर है, एज है, सेक्स है एंड पी क्लास है, ठीक है। और हमने इसमें से न्यूमेरिकल फीचर्स दो निकाले जिसको एज एंड फेयर कहते हैं, और उन न्यूमेरिकल फीचर्स को हमने स्ट्रेटजी जो यूज़ की है मीडियन के साथ उसकी मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर दिया और साथ ही हमने उसे स्केल कर दिया। स्केलिंग और इम्प्यूटेशन दोनों इकट्ठे कर दिया हमने। जो पिछले लेक्चर्स हैं आपको याद आ रहे होंगे, अगर आपने नहीं पिछले लेक्चर देखे so this would be difficult for you. मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि डिस्क्रिप्शन में पूरा लिंक दिया हुआ है छः माह के कोर्स का, आप स्टार्ट से शुरू करेंगे तो फिर आपको समझ आएगी। हमने फिर कैटेगोरिकल वैल्यूज सेपरेट कर ली दोनों, ठीक है, पी क्लास एंड सेक्स, और इनको हमने क्या किया, इनकी फिल किया मिसिंग वैल्यूज़ को विद अ कांस्टेंट। कोई भी कांस्टेंट हो सकता है जो भी हमारे पास एक वैल्यू आती है, ठीक है। और फिर हमने उसको वन हॉट इनकोडिंग कर ली। इनकोडिंग क्या होता है ये मैंने आपको अच्छे से समझाया कि जो कैटेगोरिकल वेरिएबल्स होते हैं इनको अगर हम न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट करें तो उसे वन हॉट इनकोडिंग कहते हैं। तो हमारे पास टोटल कॉलम थे एक दो तीन चार पाँच, हमने चार को इनकोड किया, यानी कि ये जो चार कॉलम हैं ये हमारे फीचर्स हैं बेसिकली, ठीक है। सर्वाइव्ड का जो कॉलम है इसको हम प्रेडिक्ट करते हैं usually, but it's fine, we will do that here. ये चार हमारे कॉलम हो गए जी स्केल। अब हमारे पास सर्वाइव का कॉलम ऑलरेडी हमारे पास ज़ीरो वन की फॉर्म में है, इस वजह से हमने इसको स्केल नहीं किया। हियर ये ज़ीरो वन की फॉर्म में, ठीक है। सो ये ऑलरेडी इनकोडेड है, हाँ, जो इनकोड नहीं था हमने उसे कर लिया। एंड then हमने क्या किया है, न्यूमेरिक फीचर्स को और कैटेगोरिकल फीचर्स को ट्रांसफॉर्म कर दिया है कॉलम ट्रांसफॉर्म के थ्रू। इसको क्या होता है, इससे ये होता है कि आपके कॉलम्स जो हैं वो ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं सारे के सारे, और वो एक सेट के अंदर आ जाते हैं, यानी कि प्री प्रोसेसर के अंदर। इसको मैं आपको समझाऊंगा when we will do that. और एट the end हमारे पास ये फीचर्स हमने सेलेक्ट कर लिए, यानी कि अगर मैं इस सारे को रन करूँ, हमारे पास जो एक्स है डॉट, अगर मैं इसको हेड करूँ, let me सी, नहीं हेड नहीं होगा इसका एज I was thinking, हेड डॉट शेप करता हूँ तो ये आठ सौ इक्यानवे बाय सात यानी कि आठ सौ इक्यानवे रोज़ हैं इसकी और सात इसके जो हैं हमारे पास कॉलम है। अगर मैं इसको कॉलम्स में लेके आऊँ, लेट मी सी, अगर ये कॉलम्स दिखा दे, नहीं दिखा रहा because this is a NumPy array, और ये मैं आपको वैसे दिखा देता हूँ, ये हमारे पास एक अरे बन गई है, ठीक है। और अगर आप इसको गौर करें, ये जो अरे हमारे पास आई है ये बेसिकली मैट्रिक्स फॉर्म के अंदर आई है। कैसे, मैं भी आपको समझाता हूँ। हमने इस डेटा में से कुछ कॉलम सेलेक्ट किए हैं विच आर कॉल्ड फीचर्स, ठीक है। मैं यहाँ पे फीचर्स लेके आता हूँ, features dot head, not, not like that, let me see, Titanic D F के अंदर फीचर्स, फिर इसको डॉट हेड करके देखते हैं, लेट्स सी। यस, ये जो मेरे पास एक इस तरीके से पांच कॉलम्स आए हैं ना, ये पांच हमारे पास क्या हैं, रोज़, और आठ सौ इक्यानवे जो है हमारे पास हैं कॉलम्स। अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसको अगर मैं इसकी शेप लूँ, अब आप देखिएगा ये जो हमारे पास आ रहा है आठ सौ इक्यानवे by seven, this is a matrix, बड़े वाला मैट्रिक्स, यानी कि आठ सौ इक्यानवे इसकी रोज़ हैं, सात कॉलम्स हैं, ठीक है। ये टोटल एक्स शेप के अंदर, आई विल शो यू कि ये एक्स शेप के अंदर सात क्यों आ रहे हैं और ये पांच क्यों आ रहे हैं, because we are actually looking into the whole data set जो हमारे पास यहाँ पे टाइटैनिक के अंदर है, ठीक है। सो ये हमारे पास चीज़ आ गई है शेप के अंदर आठ सौ इक्यानवे बाई सेवन। अगर मैं इसी की शेप देखूं then you can have a look like this, ये आठ सौ इक्यानवे बाई पाँच है, यानी कि फीचर्स जो हमने सेलेक्ट किए ये आठ सौ इक्यानवे बाई पाँच। टोटली अगर देखा जाए पाँच कॉलम आठ सौ इक्यानवे रोज़, और जैसे मैंने मैट्रिक्स के अंदर आपको कॉलम्स और रोज़ पढ़ाए थे, सेम उसी तरीके से ये काम करते हैं। मैं आपको ये अभी समझाता हूँ ये कॉन्सेप्ट क्या है। हमने क्या किया है, एक डेटा सेट लिया है, उस डेटा सेट के पांच कॉलम हैं, एक दो तीन चार पाँच, और यहाँ पे रोज़ जो हैं वो आठ सौ इक्यानवे हैं, आठ सौ इक्यानवे रोज़, दो तीन चार पाँच, पाँच कॉलम्स, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, अगर मैं इसको मैट्रिक्स की फॉर्म में लिखूं, I can write it down like this, यानी कि ऊपर से नीचे रोज़ जाती रहे इस तरीके से, पांच कॉलम्स हैं और बाकी हमारे पास रोज़ हैं, और ये ख़त्म नहीं हो रहा, मैट्रिक्स आठ सौ इक्यानवे साइज़ बड़ा है, ठीक है। So this is how you can have a look on matrices. और एट द एंड हमारे पास ये फीचर्स का एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। देन हमने इस पर अपने कंपोनेंट्स रखे हैं। एन कंपोनेंट्स क्या होते हैं जब हम मशीन लर्निंग में जाएंगे मैं आपको समझाऊंगा, but for now I just want to tell you कि ये कंप्यूटेशन के थ्रू हमने SVD का सिंगुलर वैल्यूज़ फाइंड आउट कर ली हैं, सही है। पूरे के पूरे आठ सौ इक्यानवे बाई सात या इक्यानवे बाई पाँच को करके ये हमारे पास सिंगुलर वैल्यूज़ आ गई हैं। ये वही सिंगुलर वैल्यूज़ हैं जो हमें सिग्मा के अंदर डालनी थी। आपको याद होगा कल मैंने जब आपको SVD पढ़ाया था उसके अंदर यू मैट्रिक्स था, एक वी ट्रांसपोज मैट्रिक्स था, थर्ड वन वाज समेशन या सिग्मा जिसको हम बोलते हैं, सिग्मा ही बोलूँगा मैं, सिग्मा मैट्रिक्स।
उसके अंदर हमने सिंगुलर वैल्यूज़ डालनी थी, ये हमने कंप्यूट कंप्यूट करके डायरेक्टली सिंगुलर वैल्यूज़ निकाल ली, ठीक है। और ये इसका SVD का वेरिएंस है। वेरिएंस क्या होता है, जब हम स्टैट में जाएंगे तब हम अंदाज़ा लगाएंगे, यानी कि अगर ये चौंतीस वैल्यू है ना, ये चौंतीस जमा तीन अशारिया तीन सात भी हो सकती है और माइनस भी, यानी कि ये दोनों साइडों पे इतने इसके गलती के चांसेस हैं। ये वेरिएंस होता है, वेरिएंस रेशियोज इसको बोलते हैं। बहरहाल इसको और भी डिटेल में समझेंगे। ये तो होगी सिंगुलर वैल्यूज़ हमारे पास आ गई। We can actually also predict this thing something like this way. ये टाइटैनिक के डेटा सेट के ऊपर अगर आप चाहें तो you can also draw this S V D component one, S V D component two. क्योंकि मैंने कंपोनेंट यहाँ पे चार रखे हैं, मैं दो भी रख सकता हूँ, और ये मैंने दो कंपोनेंट रखे तो ये मेरे पास इस तरीके से ये सारे के सारी वैल्यूज़ जो हैं वो आ गई हैं। अब मैं आपको एक और बात समझाता हूँ। यहाँ पे अगर मैं इसको छः कंपोनेंट करता हूँ, यहाँ पे देखिएगा, ये हमारे पास आ रही हैं सिंगुलर वैल्यूज़, ये हमारे पास सिंगुलर वैल्यूज़ इस तरीके से आ रही हैं, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। इन सिंगुलर वैल्यूज़ और इन रेशो की बेस पे डिपेंड करता है कि आपका डेटा कितनी परसेंट वेरिएबिलिटी शो कर रहा है। वो वेरिएबिलिटी क्या होती है, यानी कि अगर आप सारे के सारे कॉलम लें या उसमें से सिर्फ चार पांच रख लें तो क्या वो पूरे डेटा की वेट को कैप्चर कर सकता है। वेट क्या होता है, यानी कि क्या हम इकतीस कॉलम लें तब हमारे रिजल्ट पे फ़र्क पड़ता है, या हम सात कॉलम लें तब फ़र्क पड़ता है। मिसाल के तौर पे अगर आप सात कॉलम लेते हैं तो SVD आपको बताता है कि कितने परसेंट आप डेटा को कैप्चर कर रहे हैं, ठीक है। मैं कहता हूँ सात कॉलम ले लूँ तो कितना डेटा आएगा, वो कहता है ये इक्यानवे percent, just giving an example. तो इसका मतलब है सात कॉलम इक्यानवे फीसद डेटा को कैप्चर कर रहे हैं, ठीक है। सो एट द एंड हमारे पास क्या होता है, जब हमारे पास कुछ इस तरीके से शेप्स आ जाती हैं, then we can have a look और वी कैन डिफाइन के S V D component one, ये कंपोनेंट वन है, ये SVD का कंपोनेंट टू है, यानी कि कंपोनेंट वन जो है वो मैक्सिमम जो वेरिएबिलिटी है डेटा की वो रखता है, कंपोनेंट टू उससे कम, कंपोनेंट थ्री उससे कम, कंपोनेंट फोर उससे कम। इसका मतलब ये है कि अगर आपने डेटा के अंदर उसकी eigen values and eigen vectors को देखना है तो SVD वन यानी कि कंपोनेंट वन के थ्रू जब आप देखेंगे ना लेफ्ट टू राइट, इस डायरेक्शन में जितने वेक्टर्स आ रहे हैं दे कैन टेल यू कि वो किस तरीके से डिफाइन हो रहे हैं। अगर आप बॉटम टू अप देखेंगे या ज़ीरो वन से माइनस वन की तरफ देखेंगे कंपोनेंट टू में, तो ये आपको सेकंड वेरिएबिलिटी दिखाएंगे, ठीक है। और एट द एंड आप कुछ इस तरीके से उनको सर्वाइव्ड और नॉट सर्वाइव्ड को भी देख सकते हैं। But this is just an example, और ये मैं आपको इस वजह से दिखा रहा हूँ कि आप कॉम्प्लेक्स चीज़ों को यहाँ पे पाइथन के अंदर इम्प्यूट कर सकते हैं। अभी हमारा मकसद इससे इम्प्यूट करना नहीं है, but S V D will look something like this कि हमारे पास यहाँ पे कंपोनेंट्स आ जाएंगे और डेटा हमारा शो करेगा कि अगर लेफ्ट से राइट जा रहा है तो कितनी चेंज आ रही है, डाउन टू अप जा रहा है तो कितनी आ रही है, सो ऑन बाकी चीज़ें हम देख सकते हैं, ठीक है।
अगर आप गौर करें तो इसका मतलब ये हुआ कि ज़्यादातर डेटा के अंदर सर्वाइव्ड यानी कि जिनकी वैल्यू वन है वो आपके पास ज़ीरो के आसपास है, यानी कि कंपोनेंट ज़ीरो के आसपास है। और यहाँ पे जो सर्वाइव किए हैं these are three important points, इनको हम स्टडी करेंगे। I mean there are many interpretations और इन सारी की सारी इंटरप्रिटेशंस को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, किस तरीके से आपने इंटरप्रेट करना है। For example distribution of data points कैसे चलती है, स्कैटर प्लॉट में किस तरीके से आप क्लस्टर्स बना सकते हैं, singular values and explained variance होता क्या है उसको मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है, कंपोनेंट एंड ओरिजिनल फीचर्स क्या होते हैं, कैटेगोरिकल फीचर्स क्या होते हैं, and then important consideration as well. So ये सारी की सारी नोटबुक अभी मैं गिटहब पे डाल दूंगा and then you can have a look into it. लेकिन on the other side I won't recommend कि आप अभी से इसको समझने की कोशिश करें, because the thing is mathematics की बेसिक्स हम तब पढ़ रहे हैं क्योंकि हमने इसको यूटिलाइज करना है इन ए डेटा सेट, ठीक है। सो डेटा सेट में अभी मैंने आपको तरीका दिखाया, but when we will learn machine learning, खासतौर पे अनसुपरवाइज मशीन लर्निंग, इंशाल्लाह तब हम इसको one to all A to Z देखेंगे और तब तक आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो भी और एडवांस लेवल की हो जाएंगी। होपफुली यहाँ तक आपको कुछ ना कुछ आइडिया हो गया होगा कि SVD क्या होती है और SVD को किस तरीके से लेके जाया जाता है।